जय श्री अमरनाथ, जय बाबा बर्फानी। हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी देने वाला हूं। अगर आप भी इस वर्ष 2024 में amarnath yatra की तैयारी कर रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं संपूर्ण जानकारी के बारे में, नए अपडेट के बारे में, registration के बारे में, मेडिकल कैसे बनाना है इसके बारे में और यात्रा कब से शुरू होने वाली है इसके बारे में। तो दोस्तों, फिलहाल कुछ नई रिपोर्ट सामने आई है अमरनाथ श्राइन बोर्ड के द्वारा और इसके अनुसार कुछ जानकारी है यात्रा 2024 को लेकर और इसमें कुछ बड़े अपडेट और बड़े बदलाव किए जाने वाले हैं। यात्रा को लेकर पहला बदलाव registration के साथ है। registration अगर आप ऑफलाइन कर रहे हैं तो यह बायोमेट्रिक होने वाला है और इसमें बड़ा बदलाव आया है और यह बदलाव केवल ऑफलाइन registration के लिए ही है, ऑनलाइन registration के लिए नहीं है। ऑफलाइन registration आपको बैंक के थ्रू ही करवाना है और बैंक में registration को लेकर कुछ नए बदलाव किए गए हैं, परंतु ऑनलाइन registration में कोई भी बदलाव नहीं आया है। ऑफलाइन registration आपको बैंक में स्वयं जाकर करना होगा। आपके बिहाफ में कोई दूसरा व्यक्ति बैंक में जाकर आपका ऑफलाइन registration amarnath की यात्रा के लिए नहीं करवा सकता। वहीं अगर आप ऑनलाइन registration करवाना चाहते हैं तो ऑनलाइन registration में कोई बदलाव नहीं हुआ है, आप किसी के भी द्वारा ऑनलाइन registration करवा सकते हैं। और आपकी सुविधा के लिए मैं आपको एक जानकारी दे दूं, अगर आप ऑनलाइन registration नहीं करवा पा रहे हैं या आपको ऑनलाइन registration नहीं करते आता है तो चिंता करने की कोई बात नहीं है। स्क्रीन पर दिख रहे नंबर पर आपको व्हाट्सअप कॉल या व्हाट्सअप मैसेज करना है, हमारे द्वारा आपका registration करवा दिया जाएगा। अब बात करते हैं मेडिकल के लिए। मेडिकल सर्टिफिकेट को लेकर कुछ बड़े बदलाव किए जा रहे हैं। क्या बड़े बदलाव किए जा रहे हैं यह अभी तक सामने नहीं आया है, पर श्राइन बोर्ड के द्वारा कुछ रिपोर्ट सामने आई है जिसमें उन्होंने उल्लेख किया है कि इस साल मेडिकल में कुछ चेंज किए जाएंगे। मेडिकल सर्टिफिकेट बनाने के लिए अमरनाथ श्राइन बोर्ड द्वारा प्रत्येक जिले के डॉक्टर की लिस्ट जारी की जाती है। उन्हीं डॉक्टर के थ्रू आपको आपका मेडिकल सर्टिफिकेट यानी कि हेल्थ चेकअप बनवाना है और बाद में उसका केवाईसी बेस कैंप यानी कि पहलगाम या बालटाल यहाँ पर केवाईसी किया जाएगा। यात्रा की डेट क्या होने वाली है इसके बारे में अभी कोई अपडेट नहीं आया है। जैसे ही अपडेट आएगा, यात्रा कब से शुरू होगी इसके बारे में आपको हमारे चैनल में जानकारी दे दी जाएगी। प्रतिवर्ष के अनुसार अगर मैं आपसे कहूँ तो यात्रा का registration और मेडिकल सर्टिफिकेट 15 अप्रैल के बाद से शुरू हो जाता है। 15 अप्रैल के बाद कभी भी यह सुविधा शुरू हो जाएगी, तो आप अपने मेडिकल सर्टिफिकेट और पंजीकरण के लिए तैयार रहिए। प्रतिवर्ष के अनुमान के आधार पर हर बार 15 अप्रैल के बाद ही amarnath yatra के लिए registration और मेडिकल सर्टिफिकेट बनाना शुरू हो जाता है। और इसके लिए श्री अमरनाथ जी श्राइन बोर्ड द्वारा फरवरी के एंडिंग में एक मीटिंग होने वाली थी, पर वह नहीं हुई, तो वह मार्च के फर्स्ट वीक में हो जाएगी और उसमें हमें amarnath yatra कब से शुरू होगी इसके बारे में नए अपडेट और डेट भी पता चल जाएगी। तो अगर आप ऐसे ही नए अपडेट amarnath yatra के बारे में जानना चाहते हैं और आप यात्रा में जाना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस तरह की जानकारी केदारनाथ और amarnath yatra से जुड़ी हुई मैं हमेशा अपने चैनल में लेकर आते रहता हूं।
जिसमें मैं आपको जानकारी के साथ अपडेट भी बताते रहता हूं। तो उम्मीद करता हूं आपको मेरे द्वारा दी गई यह जानकारी ज़रूर पसंद आई होंगी। इस तरह के अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ऑल नोटिफिकेशन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे द्वारा अपलोड की गई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो मिलते हैं ऐसे ही महत्वपूर्ण जानकारी के साथ अगली वीडियो में।